दोस्तों, मैं Ram Kumar Niraj एक बार फिर से हम सब आपका स्वागत करते हैं। खबरों से जुड़ी अगर खबरों के हिसाब से अगर हम बात करें तो हम सब जानते हैं कि बिहार फ़िलहाल चुनाव को लेकर काफ़ी चर्चा में रहा है और बिहार के श्री nitish kumar जी को फिर से मुख्यमंत्री पद का पदभार दिया जाएगा। और जैसा कि हम सब जानते भी हैं कि इसी रविवार यानी कि 15 नवंबर 2020 को एनडीए विधायक दल की बैठक हुई, जिसमें nitish kumar को विधायक दल का नेता चुना गया। तो आइए और हम जानने की और कोशिश करते हैं nitish kumar से जुड़ी हुई कुछ दिलचस्प जानकारियों को। नीतीश जी का जन्म 1 मई 1951 में बिहार के बख्तियारपुर में हुआ था। उनकी शुरुआती पढ़ाई भवनाथपुर में हुई और फिर बारहवीं की पढ़ाई के लिए वो बोकारो चले गए। उन्होंने पटना के नेशनल टेक्निकल इंस्टीट्यूट से मैकेनिकल में इंजीनियर की इंजीनियरिंग की है और वे 1975 से 77 के जयप्रकाश आंदोलन में शामिल रहे हैं। 1977 और 1980 में नालंदा जिले के हरनौत सीट से पहली बार विधानसभा चुनाव लड़ा, लेकिन हार गए। हरनौत उनका पैतृक गांव भी है। 1985 में लोक दल के टिकट पर हरनौत से पहली बार विधायक चुने गए। उन्नीस सौ नवासी से 2004 तक लगातार चार बार हरनौत से सांसद चुने गए। nitish kumar उन्नीस सौ पंचानवे में हरनौत सीट से आखिरी बार विधानसभा चुनाव लड़े थे। बाद में इस्तीफा देकर उन्नीस सौ छियानवे में लोकसभा चुनाव लड़े और जीते भी। 2000 में अटल सरकार से इस्तीफा देकर पहली बार बिहार के सीएम बने थे, लेकिन बहुमत नहीं होने पर सात दिन में ही इस्तीफा दे दिया था। वे 2005 में दूसरी बार और 2015 में तीसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री बने। नीतीश ने बतौर सीएम छह बार शपथ ली है, लेकिन वे इस दौरान विधायक नहीं रहे हैं। नीतीश पहली बार सीएम बने तब न विधायक थे न विधान परिषद के सदस्य। बाद में उन्होंने विधान परिषद के सदस्य रहते हुए सीएम की कुर्सी संभाली थी। तो ये थी कुछ जानकारी बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के बारे में। कैसी लगी जानकारी हमें ज़रूर बताइएगा। आपके सुझाव और विचार का हमें इंतज़ार रहेगा। धन्यवाद।